मानसून अब अलविदा कहने के लिए तैयार है, लेकिन अलविदा कहता मानसून कई राज्यों में आफत की बारिश लेकर जाता नजर आएगा। मौसम विभाग ने अभी भी अगले 48 घंटे के लिए कई राज्यों में तेज बारिश की संभावना व्यक्त की है। तो चलिए जानते हैं देश भर में मौसम का हाल। सबसे पहले बात देश की राजधानी दिल्ली के मौसम की करें तो दिल्ली में बीते दिन अचानक से मौसम का मिजाज बदल गया है, जिसके बाद से दिल्ली एनसीआर में मौसम सुहावना बना हुआ है। दिल्ली वासियों को तेज बारिश के बाद गर्मी से राहत मिली है। मौसम विभाग की माने तो दिल्ली में हल्की से मध्यम बारिश और 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की संभावना है। वहीं राजस्थान के भी कई इलाकों में अगले 48 घंटे के दौरान भारी बारिश के आसार हैं। ऐसे में मौसम विभाग ने वहां के लोगों को सावधान रहने की सलाह दी है। मध्य प्रदेश के उत्तर और पश्चिमी हिस्सों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके अलावा पहाड़ी राज्य उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश अगले 48 घंटे यानी 15 सितंबर से लेकर 17 सितंबर तक भारी से भी बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहां के कई इलाकों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही अलविदा कहता मानसून उत्तर प्रदेश में भी झूम झूम कर बरसेगा। बीते दिन राजधानी लखनऊ सहित पूरे प्रदेश भर में अच्छी बारिश देखने को मिली है और उम्मीद की जा रही है कि अभी भी बारिश बनी रह सकती है। इन राज्यों के अलावा मौसम विभाग की माने तो इसी तरह का मौसम बिहार, उप हिमालय, पश्चिमी बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भी देखने को मिलेगा। यहाँ भी अगले दो दिनों तक बारिश जारी रहने की संभावना है। Bureau report, market times TV.